कि उत्तर प्रदेश में पूरे bharat की सबसे बड़ी मस्जिद बन रही है पांच एकड़ में, और सिर्फ मस्जिद नहीं है जिसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, तो सिर्फ मस्जिद नहीं बन रही है, साथ में नर्सिंग सेंटर है, साथ में लाइब्रेरी है, साथ में यूनिवर्सिटी है, साथ में कॉलेज है, साथ में स्कूल है। तो ये सारी चीजों को मिला करके पांच एकड़ में मस्जिद बन रही है। सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार उन्नीस में मस्जिद को जगह दी है बीस किलोमीटर आगे, वो जगह दी है पांच एकड़। हमारे राम लल्ला की जो जगह है वो टू पॉइंट सेवन सेवन एकड़ ही है। ये बात याद रखने वाली है और खास करके पाकिस्तानियों को याद रखने वाली है। लश्कर तैयबा का हेड ये बात बोल रहा है, मतलब शर्म आनी चाहिए वहां के pakistan के युवाओं को, शर्म आनी चाहिए कि आपके यहाँ का पॉलिटिशियन कौन है, लश्कर तैयबा का, जिसको यूएन ने ठप्पा लगाया है कि ये टेररिस्ट है और सिर्फ bharat का नहीं है, ये पूरी दुनिया का टेररिस्ट है, जिसके ऊपर दस मिलियन रुपया जो है वो बाउंड्री रखा है।
और यहाँ पे भी
और किसने रखा है? क्योंकि bharat में जो फैसिलिटीज, जो लिबरल माहौल, जो खुलापन, जो एक आ, एक इंडिपेंडेंट मिलता है, वो तो सऊदी अरबिया में नहीं मिलेगा। यहाँ पर जैसे आराम से मुसलमान बलात्कार कर लेता है और उसके बाद दस साल की सजा खट करके बाहर आ जाता है बेल पर, और उसके बाद शादी का बिरयानी बांटता है, तो क्या सऊदी अरबिया में बलात्कार करने के बाद बाहर आ पाएगा? वहां तो औजार काट दिया जाएगा। यहाँ पर जैसे हिंदू सनातनी लड़कियों को ईव टीजिंग करता है, लव जिहाद करता है, तो वहां पर वहां पर बर्दाश्त किया जाएगा सऊदी अरबिया में? वहां तो आंखें निकाल ली जाएंगी। अब और कितना इस्लामिक बनाइएगा भैया? निकाह मुत्ता आप कर रहे हैं, ऑर्गन ट्रैफिकिंग आपके यहाँ हो रहा है, आपके आपके यहाँ कन्वर्शन हो रहा है, आपके यहाँ बेटियां बेची जा रही हैं, खरीदी जा रही हैं, आपके यहाँ चार शादियां होती हैं, आपके यहाँ हलाला होता है। और कैसा इस्लामिक स्टेट आपको चाहिए? कैसा जिन्होंने All India Muslim Personal Law Board खोल कर रखा है, जमायतुल उलमाए हिंद खोल के रखा है, तो इनकी बाजार बंद हो जाएगी ना। अब सब आपस में मिल जाएंगे, सब काम धंधा करेंगे, सब पढ़े लिखे हो जाएंगे, तो इनकी तो बाजार बंद हो जाएगी, कोई जाहिल बचेगा ही नहीं मुसलमान, तो फिर इनके आगे पीछे हो, हो, हो करेगा कौन? इसीलिए और N A one twenty seven Lahore से हाफिज सईद का बेटा फाइट कर रहा है, तो आप कैसे बोल रहे हैं कि हाफिज सईद बैन है?
जी जी
ये आपका ही।
Guinness Book of World Record में इंडिया ने एक और अपना रिकॉर्ड दर्ज करवाया है, यानी कि ayodhya राम टेम्पल पे जो लार्जेस्ट पोल है, फ्लैग पोल है, वो बनने जा रहा है, लगने जा रहा है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो ayodhya राम टेम्पल का स्ट्रक्चर है, हजार साल तक कायम रहने वाला ये स्ट्रक्चर है, इसके हवाले से बात करेंगे। और भी बहुत से रिकॉर्ड हैं जो इस टेम्पल के हवाले से हैं, इन चीजों पर बात करेंगे। नाजिया जी मौजूद हैं और अगर टाइम मिला तो नाजिया जी से हाफिज सईद के बारे में भी बात करेंगे। खबर ये आ रही है कि इंडिया को इस टाइम हाफिज सईद चाहिए और pakistan से भी डिमांड की गई है। इंडियन एक्सटर्नल अफेयर के जो उनसे स्पोक पर्सन है उन्होंने डिमांड की है। इन सब चीजों पर बात करेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाली है। अस्सलाम वालेकुम नाजिया जी।
वंदे मातरम, Bharat माता की जय। बहुत अच्छी हूँ, thank you so much Shoaib.
Nazia ji, सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि हमने ये जो चैनल स्टार्ट किया है इस पे बहुत से लोग ना सिर्फ आपको, आपकी बातों को, आपकी ओपिनियन को पसंद कर रहे हैं, लेकिन मैं ये कहना, कहना चाहता हूं कि मेरी उम्मीद से ज्यादा ये इन चीजों को देखा जा रहा है, आपकी बातों को सुना जा रहा है, पसंद किया जा रहा है और डिमांड ये की जा रही है कि नाजिया जी को फिर से लाया जाए। ऐसा मुझे लगता है शायद ये चैनल मेरा नहीं, ये नाजिया जी का कोई चैनल क्रिएट किया गया है और <laughs> मुझे ऐसा फील हो रहा है।
Oh my God. Thank you, thank you, thank you, खुश आमदीद, thank you, thank you, thank you, thanks a lot. मैं, मैं तुम्हारे तमाम व्यूअर्स को जो मुझे सुनना पसंद करते हैं उन सबको मैं हाथ जोड़ करके नमस्कार करती हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ।
ठीक है नाजिया जी, टॉपिक आपको, आपने सुना होगा कि भाई पहले इमाम काबा की खबर थी कि वो इंडिया के सबसे बड़ी मस्जिद है, उसकी इनॉग्रेशन के लिए या उसके इफ्तिताह के लिए, ओपनिंग के लिए, जो भी आप वर्ड यूज करें उसके लिए आ रहे हैं। फिर उसके बाद खबर ये आई कि भाई दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक, और ये, ये चीज मैं देखने वालों के लिए, के लिए क्लियर करता चलूं कि यूपी एक ऐसा एरिया है इंडिया का, एक ऐसी स्टेट है जिसके बारे में pakistan में ये मशहूर है कि वहां का जो सीएम है योगी जी, वो बहुत ही एंटी मुस्लिम है, वो आरएसएस को प्रमोट करता है, मुसलमानों पे जुल्म करता है। इसलिए इस टॉपिक को डिस्कस करना बहुत जरूरी है कि ये वही स्टेट है, ये वही सीएम है जो अब इंडिया की सबसे बड़ी मस्जिद बनाने जा रहे हैं वहां पे। ये वही सीएम है जो हिंदू मुस्लिम को इक्वालिटी इस तरीके से दे रहे हैं कि एक साइड पे गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम आ रहा है एक मजहबी प्लेस के हवाले से, और दूसरी साइड पे दुनिया की सबसे बड़ी कुरान पाक वहां पे मौजूद होगी। नाजिया जी, क्या कहना चाहेंगी?
सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगी कि अगर कोई हिंदू है तो क्या वो अपने हिंदुत्व को प्रमोट नहीं करेगा? अगर कोई सनातन धर्म का है तो क्या वो अपने धर्म के बारे में नहीं बोलेगा, बात ही नहीं करेगा? क्यों नहीं करेगा भाई? जो मुसलमान है वो अपने धर्म, धर्म के बारे में बात करते हैं ना, वो अपने मजहब के बारे में बात करते हैं ना, तबलीग करते हैं, दावत इस्लाम करते हैं। तो उसी तरीके से जो हिंदू है वो अपने सनातन धर्म के बारे में वो नहीं बात करेगा तो कौन बात करेगा? अजीब हाल है। अब रही बात कि आपने एक सवाल कहा, सवाल किया कि आपके pakistan में ये बात कही जाती है कि वो एंटी मुस्लिम है। नहीं, वो, वो लफंगे मुसलमानों को और दंगई मुसलमानों को इंसान बनाने के लिए वो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है और कानून की बात वो करते हैं। कानून को मानने के लिए वो पहले कहते हैं, जब नहीं मानता है, क्योंकि मुसलमान ऐसे भी कानून नहीं मानता है, तो कानून जब नहीं मानता है तो वो स्ट्रिक्ट एक्शन लेते हैं। अब जाहिर सी बात है कि जब हमारे घर में छोटा बच्चा होता है, एक बार डांट दो नहीं समझता है, दूसरी बार डांटो नहीं समझता है, तो थप्पड़ लगाना ही पड़ता है, क्या नहीं करो, तो यही वाली बात है। अब पत्थर मारेगा, बलात्कार करेगा, लड़कियों का दुपट्टा खींचेगा, लड़कियों को उठा करके ले जाएगा, जबरदस्ती कन्वर्शन करवाएगा, जबरदस्ती लव जिहाद करेगा, तो ऐसे में कानून को तो सख्त करना ही पड़ेगा ना, कानून को तो सख्त करना ही पड़ेगा। अब बात आती है कि उत्तर प्रदेश में पूरे bharat की सबसे बड़ी मस्जिद बन रही है पांच एकड़ में, और सिर्फ मस्जिद नहीं है जिसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, तो सिर्फ मस्जिद नहीं बन रही है, साथ में नर्सिंग सेंटर है, साथ में लाइब्रेरी है, साथ में यूनिवर्सिटी है, साथ में कॉलेज है, साथ में स्कूल है। तो ये सारी चीजों को मिला करके पांच एकड़ में मस्जिद बन रही है वहां पर, जिसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है। और इस दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक, कलाम पाक, अल कुरान तीस पारा वहां पर रखा जा रहा है। और जैसा कि मैंने बताया कि साथ साथ बहुत सारी यूनिवर्सिटी और पढ़ने लिखने का पूरी पूरी अरेंजमेंट भी हो रही है। और मैं आपको एक बात बताती चलूं, सबसे अच्छी बात मैं बताती चलूं कि ये मस्जिद बन रही है पांच एकड़ में, जबकि हमारे हमारे रामलला की जो मंदिर है वो two point seven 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 एकड़ में ही है। ये, ये चीज शायद आप लोगों को नहीं पता होगा कि मस्जिद पांच एकड़ में बन रही है। जो सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में मस्जिद को जगह दी है 20 किलोमीटर आगे, वो जगह दी है पांच एकड़। हमारे राम लल्ला की जो जगह है वो 2.77 एकड़ ही है। ये बात याद रखने वाली है और खास करके पाकिस्तानियों को याद रखने वाली है। देखिए शोएब, ना ही हमारे bharat में कभी भी मस्जिदों को बम से उड़ाया गया है, ना ही हमारे bharat में कभी मस्जिदों को डिमोलिश किया गया है, ना ही हमारे bharat में नमाज पढ़ते वक्त किसी के किसी के ऊपर बमबारी या गोलीबारी की गई है, कभी ऐसा नहीं हुआ है। हाँ, जब भी शोभा यात्रा निकला है तो पत्थरबाजी मुसलमानों ने की है, जब भी रामनवमी में रा, राम भक्तों का यात्रा निकला है तो मुसलमानों ने पत्थरबाजी की है। लेकिन आज आ, जुमा के दिन की नमाज होती है, कोई पत्थरबाजी नहीं होती है, ईद की नमाज होती है, कोई पत्थरबाजी नहीं होती है, बकरीद की नमाज होती है, कोई पत्थरबाजी नहीं होती है, लैलतुल कद्र में पूरी रात यहाँ पर नमाज होती है, कोई पत्थरबाजी नहीं होती। लेकिन जैसे ही शोभा यात्रा निकलता है वैसे ही मुसलमान पत्थर चलाने लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए, एक तरफ आप सोचिए कि ये bharat के 82.7% सनातनियों के लिए बहुत बड़ा इम्तिहान है कि इस हिंदू राष्ट्र में, bharat में बिरासी पॉइंट सेवन परसेंट सनातनियों के होने के बावजूद भी इन्होंने दो डेकेड लड़ाई लड़ी राम ayodhya की जगह को वापस लेने के लिए, दो डेकेड लड़ाई लड़ी और शांति से नारे तकबीर का नारा मुसलमान लगा रहे थे, उद्यमबाजी मुसलमान कर रहे थे, उछल कूद मुसलमान कर रहे थे, पर सनातनी नहीं कर रहे थे। लाठी लाठी चलाना मुसलमान कर रहे थे, भाला चलाना मुसलमान कर रहे थे। 1992 से मुसलमानों ने भगदड़ मचा कर रखा था, लेकिन सनातनी जो है वो कंटिन्यूअसली सिर्फ और सिर्फ आ, कानून पर भरोसा कर रहे थे। और मैं आपको एक और बात बता देना चाहती हूँ कि आजादी से पहले ही ये डिस्प्यूट स्टार्ट हो गया था। अठारह 1858 में और 1885 में ही इसके, इसका सबसे पहला केस जो है वो ब्रिटिश के कानून में ही, ब्रिटिश के कोर्ट में ही ये दायर हो चुका था। तो भाई जिस भी मुसलमानों को ये प्रॉब्लम थी वो आजादी के वक्त जा सकते थे pakistan के, भाई यहाँ पर तो राम ayodhya विराजमान होंगे, राम राम ayodhya का की यहाँ पर मंदिर बनेगी, क्योंकि डिस्प्यूट तो आजादी से पहले की थी। मैं आपको एक चीज और बता देती हूँ कि the legal fight began in 1885 को, या ये हुआ था फैजाबाद कोर्ट में पहला जो केस फाइल हुआ था 1885 में, सीरियल नंबर 61 और एस, और केस नंबर 280, मैंने आपको केस भी बता दिया, वो भी 1885 का। तो जिसको भी दिक्कत थी वो आसानी से pakistan का रास्ता मोड़ सकता था। और आज भी अगर किसी को दिक्कत है, अगर जोड़ा ओवैसी के साथ साथ और भी मुसलमानों को लगता है या पाकिस्तानियों को भी लगता है कि नहीं भाई bharat में मुसलमानों को बहुत तकलीफ दी जा रही है, तो भाई आप लोग वीजा भेजिए, हम लोग भेज देंगे। आप लोग वीजा भेजिए, बल्क से भेजिए, हम भेजने को तैयार है। मैं नाजिया इलाही खान ये जिम्मेदारी उठा रही हूँ कि pakistan से जैसे जैसे वीजा आएगा वैसे वैसे हम मैं अटारी बॉर्डर जाकर के छोड़ूंगी। मैं, मैं अल्लाह की कसम खा के कह रही हूँ कि मैं छोड़ूंगी जाकर के। अगर pakistan के लोगों को लगता है कि bharat में मुसलमान सफोकेटेड हो रहा है, bharat में मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है, bharat में मुसलमान नमाज नहीं पढ़ रहा पढ़ पा रहे हैं, bharat में मुसलमानों को बहुत तकलीफ दी जा रही है, रोजा नहीं रख पा रहे हैं, बकरीद नहीं मना पा रहे, ईद नहीं मना पा रहे, तो जितने pakistani अवाम हैं उनसे मेरी हाथ जोड़ करके गुजारिश है कि ऐसे मुसलमान जिनके बारे में आपको पता चल रहा है किसी तरीके से कि वो बहुत मजबूर है यहाँ पर, उनको आप लोग बुला लीजिए। मैं जिम्मेदारी लेती हूँ कि मैं छोड़ करके आऊंगी। अब आती है बात कि हाँ वाकई में मक्का के जो इमाम है वो इनॉग्रेशन और उसकी नींव
मैम इधर इधर मैं इधर मैं ये कहने देखने वालों को ये पूछना चाहूंगा कि क्या let's suppose अगर pakistan से वीजा भेज भी दिया जाए उन मुसलमानों के लिए जिन्हें शायद ऐसा इशू है, तो क्या वो pakistan आना चाहेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है हम पाकिस्तानियों के लिए, जिन्हें हम मतलब अपने घर में जो चीजें बेहतर करने के बजाय दूसरों के घरों में झांक के उनकी खामियों के ऊपर बात करने का बहुत शौक होता है, उनके लिए मैं सवाल करना चाहूंगा। आज let's suppose आप ओपनली pakistan की गवर्नमेंट ये कहती है कि भाई जितने भी इंडिया के मुसलमान हैं जिन्हें इशू है इंडिया में, let's suppose अगर किसी को इशू है तो वो pakistan आ जाए। मैं ये समझता हूं अगर उन्हें इशू हुआ भी, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, कोई डिसएग्री कर सकता है, अगर उन्हें इशू हुआ भी तो भी वो pakistan नहीं आएंगे। ये मेरी एक पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इसके हवाले से comment बॉक्स में जरूर बताएगा, बताइएगा। जी नाजिया जी।
नहीं, ऐसा है ना शोएब कि मैं अब इसको पूरा कर ही देती हूँ।
जी जी।
pakistan तो क्या, bharat में रह रहे मुसलमान सऊदी अरबिया भी नहीं जाएंगे, कमाने के लिए जा सकते हैं, नौकरी करने के लिए जा सकते हैं, पर बाल बच्चों को लेकर के रहने भी नहीं जाते हैं, नहीं जाते हैं, नहीं छोड़ते हैं bharat, क्योंकि bharat में जो फैसिलिटीज, जो लिबरल माहौल, जो खुलापन, जो एक आ, एक इंडिपेंडेंट मिलता है वो तो सऊदी अरबिया में नहीं मिलेगा। यहाँ पर जैसे आराम से मुसलमान बलात्कार कर लेता है और उसके बाद दस साल की सजा खट करके बाहर आ जाता है बेल पर और उसके बाद शादी का बिरयानी बांटता है, तो क्या सऊदी अरबिया में बलात्कार करने के बाद बाहर आ पाएगा? वहां तो औजार काट दिया जाएगा। यहाँ पर जैसे हिंदू सनातनी लड़कियों को ईव टीजिंग करता है, लव जिहाद करता है, तो वहां पर वहां पर बर्दाश्त किया जाएगा सऊदी अरबिया में? वहां तो आंखें निकाल ली जाएंगी, जबान काट लिया जाएगा, हाथ काट लिया जाएगा, उंगलियां काट ली जाएंगी। तो मैं आपको ये भी कह देती हूँ कि चलिए मैं सऊदी अरबिया को भी एक चिट्ठी लिख देती हूँ कि बुला लीजिए जो जो मर रहे हैं, जो बहुत परेशान है, जो पाकिस्तानियों को फोन कर करके बता रहे हैं कि हमको bharat में बहुत तकलीफ दी जा रही है, सऊदी अरबिया बुला ले, बुला ले। वो वहां भी नहीं जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो अश्लीलता का बाजार मुसलमानों ने खोल करके bharat में रखा है और यहाँ के कानून से जो रिहाई मिल जाती है उनको आराम से फिर शादी ब्याह करके मटर गश्ती करते हैं, ये सऊदी अरबिया और मुस्लिम ममालिक में नहीं होगा। वहां तो एक एक उजू कटता चला जाएगा, खत्म होता चला जाएगा।
नाजिया जी, आप जिस तरीके से ब्लंट वे में बात करती है, मैं ये मैं जानता हूँ और सब देखने वाले जानते हैं कि आप वकील हैं और डेफिनेटली वकील मतलब यह है कि बहुत ओपनली बात करते हैं। मैं फिर भी एक दफा हैरान होता हूँ आपकी बातें सुन के, और जिस तरीके से मैं ये ऑन सीरियस नोट ये बात कर जी जी
लोग ऐसे ही समझेंगे शोएब, लोग ऐसे ही समझेंगे। हमारा इस्लाम किस तरह की गुनाह का क्या सजा देता है, हमारे इस्लाम के हिसाब से क्या सजा है?
डेफिनेटली ऐसे
झूठ बोलोगे तो जबान काट दिया जाएगा, आप आप जना करोगे तो आपको नामर्द बनाया जाएगा, आप चोरी करोगे तो आपका हाथ काटा जाएगा। bharat के मुसलमान कहीं नहीं जाने वाले हैं, कहीं नहीं जाने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर जो मटर गश्ती मिल रही है वहां नहीं मिलने वाली है।
नाजिया जी, लेकिन मेरे ख्याल से देखें अच्छे बुरे लोग हर जगह पे होते हैं, और एक ही मतलब ये मेरी ओपिनियन है, आप उससे एग्री डिसएग्री कर सकती हैं कि एक ऐसा तो नहीं है कि इंडिया में जो भी इश्यूज हो रहे हैं वो सिर्फ मुसलमानों की वजह से हो रहे हैं, वो या pakistan में जो भी इश्यूज हो रहे हैं वो सिर्फ मुसलमानों की वजह से हो रहे हैं। ओवरऑल दुनिया पूरी में कहीं पे भी किसी भी मजहब से कोई भी ताल्लुक रखने वाला इंसान कुछ ना कुछ गलत कुछ ना कुछ ठीक करता है।
आपके यहाँ शोएब pakistan में हिंदू ही बेचारे कितने हैं, और जो हैं वो तो आप अपनी आंखों से देख चुके हैं कि मरे कुचले हैं, दबे पड़े हैं, वो क्या ही आपको परेशान कर पाएंगे। वो दो तीन वक्त का खाना खा ले, रोटी खा ले, आप मेरी अल्लाह की कसम खा के कहिए तो कि मैं झूठ बोल रही हूँ, वो तीन वक्त की रोटी खा ले pakistan के हिंदू, वो रात में भगवान का शुक्र अदा करके सोते होंगे। वो क्या ही आपको परेशान कर पाएंगे, वो कुछ नहीं आपका बिगाड़ पाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ में एक नहीं, दो लाख दो लाख अंठावन हजार तो मैं आपको लव जिहाद का मैटर बता दूंगी, दो लाख अंठावन हजार मैं बता दूंगी आपको लव जिहाद का मैटर। मुसलमान बलात्कारियों का डेटा मैं आपको दे दूंगी, एकदम जुबान पे मेरे रटा हुआ है कि पचास मिनट में बोलती रहूंगी बलात्कारियों का नाम, ऐसा रटा हुआ है मुसलमान बलात्कारियों का नाम। तो यहाँ पर परेशान करते हैं, लेकिन मैं फिर भी कहूंगी कि जितने ज्यादा अश्लीलता का बाजार और क्रिमिनल आतंकी और दंगई एक्टिविटी सुन्नी मुसलमानों ने किया है, बोरी मुसलमान ने नहीं किया है, शिया मुसलमान ने नहीं किया है, बिल्कुल नहीं किया है।
आज आज बोरी मुसलमान बहुत सक्सेसफुल है, यहाँ पर बहुत तरक्की याफ्ता है। bharat में बोरी मुसलमानों का एक एक दबदबा है, एक रुतबा है। शिया मुसलमान सर उठाकर चलते हैं, शिया मुसलमान की बेटियां पायलट बन रही हैं, फाइटर जेट चला रही हैं। अभी बॉम्बे ही जोगेश्वरी की एक शिया मुसलमान की बच्ची है, वो फाइटर जेट चला रही है। आप सोचो, अभी 22 साल की उम्र में उसको उसको सिलेक्शन दिया गया है, जोगेश्वरी की रहने वाली है बॉम्बे की। तो यहाँ पर सुन्नी मुसलमान दंगई है, इसके अलावा कोई नहीं है।
तो वो ही ना, मैं बिल्कुल मैं यही कह, मेरा भी यही पॉइंट है कि भाई देखे, हम आप जैसे आपने खुद बताया कि बहुत से ऐसे मुस्लिम हैं जो वहां पे बिजनेस भी कर रहे हैं, बल्कि अजीम प्रेम जी आई थिंक एक नाम है, वो मुझे पिछले दिनों पता चला कि भाई इंडिया के बड़े बिजनेसमैन में से एक नाम वो है और वो मुस्लिम है। मतलब इसमें मैं ये समझता हूँ, जो मैंने थोड़ा स्टडी किया है इंडिया को, या मैं इंडिया के लोगों से जैसे आपसे इंटरेक्शन करता हूँ, मेरे ख्याल से अब वहां पे हिंदू मुस्लिम वाली जो एक डिबेट है वो खत्म मेरे ख्याल से होती जा रही है। वहां पे एज ए इंडियन एक दूसरे के साथ बात करते हैं और ये चीज तो पूछते नहीं कि इंडिया से आ, आप मुस्लिम हो या हिंदू हो, आप सिख हो, आप क्रिश्चियन हो। मेरी ये ऑब्जर्वेशन है।
नॉट एट ऑल, एकदम तुम सही कह रहे हो शोएब, बिल्कुल भी यहाँ पर हिंदू मुस्लिम का कोई भी सिनेरियो है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है। ये वही जो जोड़ा अवैसी हैं, ये वही जो पार्टी पॉलिटिक्स वाले लोग जो हैं, और सुन्नी मुसलमान जिन्होंने All India Muslim Personal Law Board खोल कर रखा है, जमायतुल उलमाए हिंद खोल के रखा है, तो इनकी बाजार बंद हो जाएगी ना। अब सब आपस में मिल जाएंगे, सब काम धंधा करेंगे, सब पढ़े लिखे हो जाएंगे, तो इनकी तो बाजार बंद हो जाएगी, कोई जाहिल बचेगा ही नहीं मुसलमान, तो फिर इनके आगे पीछे हो, हो करेगा कौन? इसीलिए ये लोग बाजार को गर्म करते रहते हैं। तो मेरा ये कहना है कि माहौल शांत हो सकता है अगर ये जितने भी चिटिंगबाज मुसलमान हैं, अगर वो pakistan चले जाएं तो हमारे bharat का माहौल बहुत बहुत शांत हो जाएगा। अब बात आती है कि हमारे ram mandir के लिए भी जो है ayodhya में एक लहसुन बेचने वाले एक सेलर ने दुनिया की सबसे खूबसूरत घड़ी बनाई है, वर्ल्ड क्लॉक घड़ी बनाई है, जिसमें 9 देशों का, का टाइम और दिन एक साथ दिखाई देगा। और उन्होंने जो केयर टेकर हैं ram mandir ayodhya के, उनके हवाले भी कर दिया है। अब बात आती है कि एक बहुत छोटे से गरीब आदमी ने 108 फीट की अगरबत्ती बनाई है, 108 फीट की अगरबत्ती बनाई है, जो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन आने वाले 10 दिन में कंप्लीट होने वाला है, और जिसकी पहली पिक्चर आ भी चुकी है, हमारे हाथ में है 108 फीट की अगरबत्ती। और कहा गया है कि इसकी इसकी सुगंध ऐसी होगी, ऐसी होगी कि ये जब जलेगा तो पूरा ayodhya इस सुगंध से भर जाएगा, ऐसी सुगंध है इसकी। तो हर कोई अपने अपने तरीके से राम, भगवान राम के आने के लिए अपने अपने तरीके से काम कर रहा है। पर वहीं पर जितने मजदूर वहां पर काम कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हमारे परिवार तो कह रहे हैं कि आपने तो हमारा सात जन्म जो है वो सफल कर दिया है क्योंकि आप ram mandir बना रहे हैं। इतनी सारी चीजें, इतनी खूबसूरती हो रही है शोएब कि मैं तुमको लफ्जों से बयान नहीं कर सकती हूँ, लफ-, लफ्ज नहीं है मेरे पास। अब वहीं पर है शफीकुर रहमान बर्क, उन्होंने कहा है 22 जनवरी को जिस दिन ram mandir का इनॉग्रेशन होगा उस दिन मैं मुसल्ला जनमाज बिछा करके अल्लाह से दुआ करूंगा कि मुसलमानों की तादाद बढ़े और हम ram mandir को तोड़ करके वहां पर फिर से बाबरी मस्जिद बनाएं। हम नहीं मानते सुप्रीम कोर्ट का फैसला, वो कोई कुछ फैसला वैसला नहीं होती, ये, ये उनका स्टेटमेंट है, ये मैं अपने मुंह से नहीं बोल रही, ये उनका स्टेटमेंट। उन्होंने साफ लफ्जों में कहा है कि मैं नहीं मानता सुप्रीम कोर्ट वोट का फैसला, वो सब कुछ नहीं है, हमारे एक्सपेक्टेशन के खिलाफ जाकर के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है। तो भाई आपने 14 वकील सोनिया गांधी जी ने खड़ा किया था कांग्रेस की सरकार ने ram mandir के विरोध में कि ram mandir ना बने। उसके बाद फिर 201 वकील एंटायरली खड़े हुए थे कि ram mandir ना बने। तकरीबन 2000-3000 से ऊपर सप्लीमेंट्री पिटीशन दिया गया था और हर पिटीशन को कोर्ट ने सुना था, लेकिन फिर भी ये हार गए क्योंकि रा-, क्योंकि जितने भी वेद और ग्रंथ थे और जितने भी दस्तावेज थे, जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे और जितने भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट आई, उस हिसाब से वो रामलला का ही स्थान था, वो जगह थी। और मुसलमान पक्ष पूरा का पूरा कंप्लीट हार गया था, हर एक हियरिंग में हार रहा था और जजमेंट जो है वो राम भगवान के पक्ष में गई और वहां पर ram mandir बना। इसके, इसके बावजूद भी, इसके बावजूद भी सर्वोच्च न्यायपालिका हमारे bharat के supreme, honourable supreme court of India ने 5 एकड़ जमीन 20 किलोमीटर की दूरी पर दिया। और देखिए कि केंद्र की सरकार भी पैसा दे रही है, राज्य की सरकार भी पैसा दे रही है उस मस्जिद के लिए जो मस्जिद ताजमहल से भी ज्यादा खूबसूरत है। और, अ, योगी जी के राज में मक्का के जो इमाम हैं वो आकर के उसका स्टोन भी रख रहे हैं, उसको, उसका उद्घाटन भी हो रहा है। और इस bharat की सबसे खूबसूरत, सबसे बड़ी, सबसे महंगी, सबसे ज्यादा खूबसूरत मस्जिद उत्तर प्रदेश में बन रही है।
ठीक है, इधर एक और सवाल मैं कर, क्योंकि नाजिया जी का जब प्रोग्राम होता है या जब इनसे हम बात करते हैं, बहुत से सवालात उन pakistaniयों के लिए, मेरे भाइयों के लिए मौजूद रहते हैं जिन्हें बहुत सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स है। एक सवाल मैं और करना चाहता हूं, या बाबरी, अ, रा-, अ, राम टेम्पल की अगर बात करें या बाबरी मस्जिद की बात करें, ये जो इशू है ये तो, अ, उनके कोर्ट ने फैसला सुना दिया, लेकिन एक सवाल मैं करना चाहता हूं, क्या pakistan में कोई हिंदू खड़ा होकर ये कह सकता है कि भाई इस्लामाबाद में ये मंदिर था और मैं इसे यहाँ पे मंदिर ही बनने दूंगा, यहाँ पे मस्जिद नहीं बनने दूंगा। क्या कोई हिंदू सिंध में खड़ा होकर ये कह सकता है कि हमारे मंदिर को डिमोलिश किया गया और अब मैं यहाँ पे प्रोटेस्ट, यहाँ पे मस्जिद बन रही है, मैं यहाँ प्रोटेस्ट करूंगा? क्या pakistan में किसी भी हिंदू कम्युनिटी के किसी भी शख्स की इतनी हिम्मत है कि वो कोर्ट में जाके एटलीस्ट इस तरीके से, जैसे इन्होंने बताया कि भाई वहां पे मुसलमान ram mandir के अगेंस्ट जाके मतलब यह है कि इस तरीके से प्रोटेस्ट करने वाले हैं, वो ये कहने वाले, वो ये स्टेटमेंट अगर उन्होंने दिया कि भाई मुसलमान बढ़े, तादाद बढ़े और ram mandir को डिमोलिश किया जाए, ये चीजें की जाए, क्या यहाँ पे मस्जिद के बारे में कोई ऐसी स्टेटमेंट देने का सोच भी सकता है? ये एक सवालिया निशान है। बातें थोड़ी सी तल्ख होती हैं नाजिया जी की, सवालात मेरे थोड़े से तल्ख होते हैं देखने वालों के लिए, लेकिन देखें डिबेट में बात करना, सवाल उठाना मेरा हक है। शायद मैं कुछ गलत भी बोलता हूं, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर कुछ गलत है तो विद लॉजिक आए, नाजिया जी से बात करें, मेरे से बात करें, आपको फैक्ट के ऊपर जवाब दिया जाएगा। नाजिया जी आगे बढ़ते हैं। जी
ये आपने अभी कहा कि क्या वहां के हिंदू, इससे पहले भी जब हमने सेशन किया था तो मैंने आपसे लाइन से पूछा था कि जो फैसिलिटीज यहाँ पर पॉइंट वाइज मैंने पूछा था, आपने ना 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 आपने आपने कर दिया, ठीक है।
जी जी,
जिस pakistan देश में हाफिज सईद जैसे लोगों को टिकट दिया जाता है, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल नेता बनाने की कोशिश की जाती है, उसकी पार्टी को अफिलिएशन दिया जाता है पॉलिटिकल पार्टी को, और वो एलानिया, हाँ, और एलानिया वो ये कहता है कि अगर उसकी पार्टी, अ, जनरल इलेक्शन में बहुत भारी बहुमत में आती है तो वो, अ, pakistan को इस्लामिक वेलफेयर स्टेट बनाएगा।
उसके बेटे को टिकट दिया जी, बेटे को टिकट।
अब और कितना इस्लामिक बनाइएगा भैया? निकाह मुत्ता आप कर रहे हैं, ऑर्गन ट्रैफिकिंग आपके यहाँ हो रहा है, आपके, आपके यहाँ, अ, कन्वर्शन हो रहा है, आपके यहाँ बेटियां बेची जा रही हैं, खरीदी जा रही हैं, आपके यहाँ चार शादियां होती हैं, आपके यहाँ हलाला होता है, और कैसा इस्लामिक स्टेट आपको चाहिए? कैसा इस्लामिक स्टेट चाहिए? देखिए यूएई के जेल में नब्बे परसेंट जो मुस्लिम कैद है वो pakistan का है, चोरी छिनताई भीख मांगने के लिए। दुबई का लॉ डिपार्टमेंट का मेरे पास डेटा है, उसका कहना है कि स्नैचिंग मक्का मदीना के अंदर जो स्नैचिंग सबसे ज्यादा होती है वो pakistan के मुसलमान करते हैं। किसी का चेन छीन लेना, किसी का घड़ी चोरी कर लेना, किसी का पॉकेट मार लेना, ये सबसे ज्यादा pakistan के मुसलमान करते हैं। रिसेंट सर्वे कहता है, गूगल का रिसेंट सर्वे कहता है कि 89% मुसलमान जो है pakistani के, pakistani पुरुष वो, वो पॉर्न मूवी देखते हैं, पॉर्न मूवी देखते हैं, सबसे ज्यादा pakistan में देखा जाता है पॉर्न मूवी। तो मैं, मैं पूछना चाहती हूँ कि कैसा और, और, और हाफिज सईद और क्या बनाएगा इस्लामिक वेलफेयर स्टेट? ये उसी का स्टेटमेंट मेरे हाथ में है, ये कहीं और का स्टेटमेंट नहीं है, ये आपके pakistan का ही स्टेटमेंट है, ये उसी का स्टेटमेंट है जो वो बोला है कि मैं अगर भारी बहुमत में एट जनरल इलेक्शन में pakistan में अगर आ जाता हूं, हाफिज सईद ने कहा है, तो मैं इस कंट्री को, pakistan कंट्री को इस्लामिक वेलफेयर स्टेट बनाऊंगा।
लश्कर तैयबा का हेड ये बात बोल रहा है। मतलब शर्म आनी चाहिए वहां के pakistan के युवाओं को, शर्म आनी चाहिए कि आपके यहाँ का पॉलिटिशियन कौन है, लश्कर तैयबा का, जिसको यूएन ने ठप्पा लगाया है कि ये टेररिस्ट है और सिर्फ bharat का नहीं है, ये पूरे दुनिया का टेररिस्ट है, जिसके ऊपर 10 मिलियन रुपया जो है वो बाउंटी रखा है।
और यहाँ पे भी
और किसने रखा है? अमेरिका ने रखा है, यूएन ने रखा है कि जो पकड़ करके लाएगा उसको 10 मिलियन रुपया दिया जाएगा। ये हमने नहीं रखा है।
और सेकेंडली मैं ये भी कहना चाहूंगा, ये सिर्फ यूएन ने नहीं, pakistan में भी जो हाफिज सईद की पार्टी है वो बैन है। उधर से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि भाई हम चाहे यूएन का प्रेशर हो, चाहे अमेरिका का प्रेशर हो या किसी का भी प्रेशर हो, हमने ये इन अपने कागजों में, अपने डॉक्यूमेंट्स में ये क्लियर की है चीज कि हाफिज सईद या उसकी जो एक्टिविटीज हैं या जो पार्टी है वो इलीगल है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं आप भी एक्सेप्ट करते हो, pakistan के लोग भी एक्सेप्ट, गवर्नमेंट एक्सेप्ट करती है कि जी कुछ ना कुछ गलत उसकी तरफ से किया गया है। और अगर नहीं किया गया, अगर अगर जी
चलिए मैं इसको भी क्लियर कर देती हूँ, मैं इसको भी क्लियर कर देती हूँ शायद। अब आती है, आता है एन ए वन थर्टी लाहौर, जहां से नवाज शरीफ जो है वो फाइट कर रहे हैं, ठीक है, और एन ए वन ट्वेंटी सेवन लाहौर से हाफिज सईद का बेटा फाइट कर रहा है।
जी जी
तो आप कैसे बोल रहे हैं कि हाफिज सईद बैन है? ये आपका ही है, ये आपके पार्लियामेंट का ही
नहीं, हाफिज सईद, ये ये तो मैं बिल्कुल क्लियरली जानता हूं कि हाफिज सईद की पार्टी pakistan में बैन है। इसके ऊपर तो मैंने प्रॉपर जो उनसे कोर्ट के ऑर्डर हैं वो भी देखे हैं। और सेकेंडली उनकी पार्टी का नाम था जमातुद जी जमातुद दावा के नाम से उसकी पार्टी का नाम था।
है। तो कैसे? तो फिर
और सेकेंडली चेयर उसका इंतखाबी निशान था जो कि अब यहाँ पे नहीं है। मे भी मैं गलत हो सकता हूँ, लेकिन जहां तक मुझे नॉलेज है वो। और हाँ, उसका बेटा अगर इलेक्शन लड़ रहा है तो ये आप आज भी मैंने बात की कि भाई एक शख्स जो कि बैन है इंटरनेशनली, pakistan में भी बैन है बेटा, तो फिर ये कहा गया कि भाई देखो बेटे का बाप से कोई ताल्लुक नहीं है, बेटा जो है वो अपनी एक शख्सियत रखता है, एक अपनी मर्जी से वो लाइफ, उसके ऊपर तो कोई इंटरनेशनल लेवल के कोई एलिगेशन नहीं है। तो फिर ये चीजें सामने आती हैं कि भाई उसका उससे लिंक नहीं।
हाँ, अभी आपने क्या कहा कि बैन है जमातुद दावा, है ना?
जी जी जी
तो फिर ये किसका है? म-, अ, pakistan, pakistan मरकजी मुस्लिम लीग पीएमएमएल पार्टी सेटअप बाय सईद।
ठीक है।